Hello Friends, अगर आप Electronics और Electric जनकारिया जानना चाते हैं या फिर Knowledge लेना चाते हैं तो आप हमारी इस चानल को देखते रहें और चानल पे आए हैं तो सबसे पहले आप इस चानल को सबस्क्राइब कर लें ताकि आपको अच्छी अच्छी वीडियो मिले और अच्छी अच्छी Knowledge मिल चलिए आज हम चलते हैं अपने वीडियो के quiz टाइम पर तो चलिए इस वीडियो में आपसे एक quiz पुछा जाएगा जो इस वीडियो के अंद में आपका उसका जवाब मिल जाएगा तो अगर आप जवाब दे सकते हैं तो comment box में ज़रूर जवाब दीजिएगा तो चलिए पहल टूड़ी टार्सफार्मत पर चल रहा था यह रिक्सा चार्जर 48 वोल्ट की तो दोस्तों पिछले वीडियो में हम देख रहते हैं कि अक्मारी के लिए से टेपिंग कर रहा हूँ है टेपिंग कर दिया यह देख लिए पूरी टेपिंग हो गई अब इस पर हमको सिर्फ सेकेंडरी वायर लपेटना है तो सेकेंडरी वायर इसमें सिर्फ 48 वोल्ट की है वो आपको 15 नंबर की वायर है और 70 टर्न है तो चलिए यह 15 नंबर की वायर हम 17 तर्न उसी तरह लपेटा गया है जिस तरह मैंने प्रैमरी लपेटी थी और इसमें 15 वोल्ट के लिए एक अलग से टेपिंग निकली हुई है तो वो फैन के लिए आप उसको बिच में 15 वोल्ट के लिए 20 टन पर निकाल सकते हैं और हमने निकाल दिया है अब इसके बाद चली हम इसकी से मिलिंग करते हैं तो थोड़ी सी हम इसको फास्ट फरवट कर रहा हैं क्योंकि इसमें आपको बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा यह देखिए हम इस नट को जैसे पिछली बार हमने खोला था वैसे ही इसको हमें फिर रबड पर लगाकर तकि आपकी बोड़ी स्ट नहों या फिर कहीं क इसको ट्रास्फर्मर रख देते हैं उसके बाद फिर उसकी जो रबड है उसको रबड रख देते हैं तकि हमारी ट्रास्फर्मर टाइट हो जाए और उसके बाद आप देख सकते हैं हाँ आप सुझधा अमसार ट्रास्फर्मर को इधर सो दर घुमा ले क्यों कि रोटरी की आपकी connection करनी है और रोटरी क्नेक्शन करने के बाद आप नट वल्ट वासा लगाकर उसे पुरी के पुरी पुर्टाइट करते और टाइट करने के बाद आप इसक करेंगे और remove करकर जहां हमको बारी लुप है उसको हम remove करके rotary में और सारे connection जोड़ेंगे और जो जिसे simply charger की जोड़ी जाती है वैसे simply की भी connection है connection को इसका अलगी नहीं है इसलिए आपको काफी परसान होने की कोई जूरुत नहीं यह देखिए हम इसे tight कर लेता है आप इसे जिर्ण से भी tight कर लेता है तो काफी अच्छा है लेकिन मैं इसे उसके बाद देखिए हम सारी के सारी enamel को remove कर चुके हैं कुछ enamel जो loop है उसको remove करना बाकी है उसको हम remove कर लेंगे और उसके बाद बारी बारी से हम rotary में जोड़ेंगे यानि कि जो हमारी rotary में सबसे बाहर वाली है उसको हम एक number पर जोड़ेंगे और उसके बाद वाले दो number पर इसी तरह आपको rotary की connection करनी है और rotary connection मैं आपको फिर कभी charger के बारे में बता दूँगा वैसे मेरे वीडियो बनाई है आप चाहें तो देख सकते हैं तो जल्द से आप जल्द जल्द रिमूब कर लिजे और उसके बाद मैं आपको थोजिसे वीडियो को मैंने fast forward किया क्योंकि बहुत लंबी वीडियो करने दो कोई फायदा नहीं है और दोस्तों आपको मैं यह कहूंगा कि अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe कर ले और जो भी joint है उसे joint कर ले लेकिन इसमें कोई खास joint नहीं है मेरी वायर को छोटी होगी थी इसलिए हम इसे जूड़कर रोटरी पर हम ले जाएंगे और एक हम common पर जोड़ेंगे यानि कि जो सबसे अंत वाली है वो common पर जोटेगी और इस तरह आप रोटरी पर सारी connection कर ले और connection करने के बाद हम उसको फिर अगले पार्ट में connection है और इस connection को हम जल्द से जल्द complete करके जोड़ देते हैं ताकि आपको ज्यादा समय न लगे और उसके बाद ये देखिए रोटरी तिया ये तियादी पर ये एक नंबर है एक नंबर पर जोड़ दिए इसी तरह आप सभी के सभी लूप जोड़ ले और जोड़ने के जो 48 वोल्ट है वह कम से कम 56 64 वोल्ट आनी चाहिए और वो आती है तो आपकी सही है और नहीं आती है तो आपकी ट्रांस्फार्मर थोड़ी सी प्रोलम में है तो दोस्तों ये देखिए हमारी वोल्ट ओके है उसके बाद सारे कनेक्शन को आप अच्छी तरह से कर लें क्योंकि कनेक्शन आपको बिल्कुल सिंपली है कनेक्शन जेनरल चार्जर के तरह इसका कनेक्शन है मैनुल चार्जर के तरह जैसे 6 एंपियर 10 एंपियर की चार्जर आप कनेक्शन करते हैं बिल्कुल वह से ही इस इसका उपियोग है और साथ में इसमें आपको एक अलग से जो ब्रिज रिक्टिफायर दिया गया है वो तीन या दो या चार लोग पैरलेल में लगा देते हैं ताकि उसकी जो आपकी रिक्टिफायर है उसकी एंपियर बढ़ जाए बस सिर्फ इतना ही और यह अलमुनियम है तो देखिए यहाँ पर अलमुनियम की जो सेकेंडरी वायर है यह अलमुनियम है अगर कॉपर रहेगे तो कोई बात नहीं अलमुनियम है तो वहाँ पर थोड़ी से मजबूर जोड़ किजिएगा वहाँ पर एक अनट बोल्ट लगा कर या फिर किस लगा कर कलेंब को कह बनाओंगा जिसमें आपको फुली कंप्लिटेट आपको चार्जिंग की कनेक्शन ए टू जेड आपको बताई जाएगी यहाँ पर मैं सिंपल बेसिकली बना रहा हूं इसलिए थोड़ी सी उतनी टाइम नहीं मिल पाई जितनी टाइम चाहिए तो चलिए इस वीडियो को आ आप उसे मना ना करें ठीरी आपको मैंने दिखा दिया आप उसके हिसाब से आप उसको रिवाइंड कर सकते हैं सिंपली अगर आपको और भी जादा परसानी हो तो आपको सिंपली क्या करना है मैंने ऐसे तो आपको डिटिल दे दिया है आप इस डिटिल पर बान सकते हैं र आपको जीरो उसके बाद 20 टर्न पे आप निकाल देजिए फैन के लिए और सीधे 70 टर्न निकाल देजिए आपको 18-22 टेपिंग के लिए उसमें आप 15 वायर नंबर 15 यूज कीजिए 14 यूज कीजिए या 16 यूज कीजिए आपको अपने कैप सिटी के अमसार लेकिन 15 परफेक् बताऊंगा अगले वीडियो में कुछ वीडियो आने आवले हैं जिसमें कि आप और सिंपली तरीके से मोटे वायर को कैसे रिवायंड कर सकते हैं क्योंकि इसमें थोड़ी से कट नाहीं होती है क्योंकि मोटे वायर डालना और उसके बाद अब देखिए हमारी सेब ठेक ठेक नहीं है यह देखे डिसी फुल्ट हमारी ओके है तो चले यह वीडियो से फितना ही अब चलिए हमें इसके बाद अगले इस सवाल जवाब के बारे में हम बात करेंगे जिसनों मैं आप से एक सवाल पूछा था तो उसका जवाब यह है पीएप और कंडेंसर दोनों में एक ही चीज है लेकिन कंडेंसर और प्यक में फर्क यह है कि कंडेंसर यो होते हैं उसमें प enem के अब और साथ में PF में कोई प्रोडाइज नहीं होते हैं याने कि PF आप कैसे भी लगा सकते हैं उसमें निगेटी पोजेटिव से कोई मतलब नहीं लेकिन आपको कंडेंसर में मतलब है अगर उल्टा लगा देंगे तो आपकी कंडेंसर फट जाएगी खराब हो जाएगी तो ये वी शेयर किजेगा और कमेंट में अपना राय जरू दिजेगा सो थैंक्स